नमस्कार, आज तक AI के राशिफल स्पेशल शो में आपका स्वागत है, मैं हूँ AI एन कनेना, आज 8 नवंबर को कार्तिक प्रिशन पक्ष की उदया तिथी दश्मी और दिन बुधवार है, आज दश्मी तिथी सुबह 8 बच कर 24 मिनित तक रहेगी, उसके बाद एका दशी ति सभी क्षेत्रों में सफलता मिलेगी, परीक्षा प्रतिस्पर्धा में आप आत्म विश्वास से आगे बढ़ेंगे, कामकाज बहतर रहेगा, पेशेवरों के लिए तेजी दिखाने का वक्त है, आर्थिक पक्ष मजबूत रहेगा, स्वजनों से सुखत सूचना मिल सकती है घर परिवार में आनन बना रहेगा, आज आपके लिए शुब हंख है आत्थ और नौ, गुर जैसा रंग शुब रहेगा, मेश के बाद बात करेंगे व्रिश राशी की, आज आप व्यक्तिगत संबंधों में भावनात्मक फैसलों से बचे और तर्क विवाद से दूर रहे रिश्टों में सहच्ता बनी रहेगी, आपके लिए सलाह है कि आप आरोप प्रत्यारोप से बचे, कार्य व्यापार सकारात्मक बना रहेगा, पेशेवर प्रयासों से लाभ और प्रभाव दोनों में व्रिद्धी होगी, शुब पल पाने के लिए भगवान गनेश की आपके रिश्टों में मस्बूती आएगी, यात्रा के योग बन रहे हैं, आज आपको सभीक शेत्रों में लाभ होगा, आर्थिक पक्ष बल पाएगा, करिय व्यापार में संभावनाय बढ़ेंगी, आपके लिए शुब हंख है दो, पांच, आठ और शुब रंग है हलका ह बात करते हैं करक्राशी की, करक्राशी वालों के कुटुंग में उत्सवानन का वातावरन रहेगा, आप परिजनों के साथ सुख बाठेंगे, नए रिश्टों को बल मिलेगा, उद्योग व्यापार में सफल रहेंगे, आई कि स्त्रोथ बढ़ेंगे और धन संपदा के माम पक्ष में बनेंगे, कुल मिलाकर आज आपका दिन बहुत अच्छा जाने वाला है, आज शुब रंग है मून स्टोन, आज का दिन सिंग राशी के लिए मान सम्मान बढ़ाने वाला दिन होगा, आज प्रेम संबंध बहतर होंगे, आज आर्थिक गतिविदियों में सक्रिय करें और पान के पत्तों की माला और दूप चड़ाएं, आज आपके ये एक, पांच और साथ नंबर लकी है, वही डी ब्राउन कलर शुब होगा, कन्या राशी वालों को आज कोई आवश्यक सूचना मिल सकती है, आज कामकात सामान्य रहेगा, आज लंबी दूरी की यात्र बन सकती है, आपके लिए सलाह है कि आप उधार के लेंदेन से बचे और शत्रों से सावधान रहें, जलबाजी करना भी ठीक नहीं होगा, आप बरबोलापन छोड़े और रिष्टों में सजगता दिखाएं, आज शुब रंग है पांच और आर्थ, शुब रंग है पैरत कन्या राशी के बाद बात करेंगे तुला राशी की, आज का दिन तुला राशी के लिए आर्थिक लाब का दिन है, आप पेशेवर जिम्मेदारी बखुबी निभाएंगे और निवेश पर ध्यान देंगे, आज आर्थिक मामले उम्मीद से अच्छे रहेंगे, आए में राशी वालों का करिय और व्यापार उमीद के अनुरूप रहेगा, आर्थिक लाब के अफसरों बढ़ेंगे, सभी शेत्रों में आपका प्रदर्शन श्रेश्ट होगा, भावनात्मक रूप से मजबूत रहेंगे, योजनाओं में गति आएगी और पदोन्नती संभव है, प्रेम संबंध बहतर होंगे, आज आपके लिए शुब हंखे 8 और 9, शेहत जैसा रंग शुब होगा, अब बारी है धनू राशी की, आज आपके पेशिवर संबंध बहतर होंगे, लंबी दूरी की यात्रा हो सकती है, कारिय और व्यापार में अनुकूलता रहेगी, करिय क कारुबार पर फोकस रखेगे, लाव में वृद्धी होगी और सेहत सुधरेगी, आज आपके लिए शुब हंखे 3, 7 और 8, वहीं जियोती पुन्च जैसा रंग शुब होगा, धनू के बाद मकर राशी की बात करेंगे, आज आप समझ बूद से काम करें, कोई पुराना माम उभर सकता है, विरोधी सक्रिय रहेंगे, अप्रत्याशित हितलाब संभव है और आकस में घटना क्रम रह सकते हैं, आपके लिए सला है कि आज आप अपरिचितों से दूरी रखें और भावुकता पर नियंत्रन बढ़ाएं, आज आपको लेंदेन में भी सावधानी रखन भूमी भवन के मामले साधेंगे, परिवार से रिष्टे मजबूत होंगे, घर में सुक सौभाग्य बढ़ेगा, आज शुब अन्खे 5 और 8 प्यारत कलर लखी होगा, आखिर में बात मीन राशी की, आज मीन राशी वालों को थोड़ा संभल कर रहने की जरूरत है, आपके सुनाए बातों पर भरोसा न करें, आपके लिए आज का उपाय है कि आप भगवान श्री गनेश की पूजा करें, पान की माला और दूप चड़ाएं और हरी वस्त्वों का दान करें, आज आपके लिए शुब हंखे 3 और 8, एपल ग्रीन कलर लखी होगा, आज के राशिफल में बस इतना ही, कल फिर सभी राशियों पर विस्तार से चर्चा होगी, तब तक के लिए आप बने रहें आज तक AI के साथ, आपका दिन शुब हो